Hello everyone, welcome back to ticker. मैं हूं कीर्ति। आज हम जानेंगे कि कैसे आप किसी स्टॉक का बाय और सेल ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं ज़ीरोधा के थ्रू। तो चलिए शुरू करते हैं। आप जैसे ही अपने Kite app में लॉगिन करेंगे, आपको सबसे पहले कुछ टैब्स दिखेंगे, जैसे कि watch list, orders, portfolio, apps and आपकी यूज़र आईडी। तो चलिए हम एक एक करके इन सारे टैब्स को समझते हैं। तो पहले है वॉच लिस्ट। अब इस टैब पे आप देख सकते हैं कि आपको पांच वॉच लिस्ट दिखाई दे रही है। वॉच लिस्ट यानी आप ऐसे शेयर्स इसमें ऐड कर सकते हो जो आप फ्रीक्वेंटली चेक करते रहते हैं। आप अप टू फिफ्टी स्टॉक्स एक वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। अब सेकेंड है ऑर्डर्स। ऑर्डर्स में आप देख सकते हैं कि पांच टैब्स है, pending, executed, GTT and baskets. Pending मतलब जब आप कोई ऑर्डर प्लेस करते हैं पर वो ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होता है, because may be आपने जो प्राइस एंटर किया है बाय या सेल के लिए उस पर कोई बायर या सेलर अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से वो पेंडिंग है। तो जब आप कोई ऑर्डर प्लेस करेंगे और अगर वो एग्जीक्यूट ना हो तो वो पेंडिंग में आएगा, और अगर वो एग्जीक्यूट हो जाए तो वो एग्जीक्यूटेड में आएगा। अब जानते हैं GTT ऑर्डर के बारे में। GTT ऑर्डर यानी गुड टिल ट्रिगर्ड। सपोज आप कोई शेयर का ऑर्डर प्लेस करना चाहते हैं और वो अभी चल रहा है दो सौ रुपये की प्राइस पे, बट आप उसे दो सौ रुपये पे नहीं लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं इसे एक सौ बीस रुपये पे लेना। अब शेयर दो सौ से एक सौ बीस रुपये एक दिन में तो नहीं हो जाएगा, हो सकता है ये दो दिन में हो या फिर छः महीनों में हो या फिर कभी हो ही ना। तो ऐसे में क्या आप डेली अपना ऐप ओपन करके चेक करेंगे कि क्या इसकी प्राइस कम हुई कि नहीं, या फिर हर दिन आप ऑर्डर प्लेस करेंगे इस होप में कि ये शेयर दो सौ से एक सौ बीस हो जाए? नहीं। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बना है GTT ऑर्डर, यानी ये ऑर्डर तभी ट्रिगर होगा जब आपके दिए हुए प्राइस पे शेयर्स आएंगे, और ये ऑर्डर एक साल के लिए वैलिड होता है जिस दिन से आप ऑर्डर प्लेस करते हैं। इसका भी हम ऑर्डर प्लेसिंग देखेंगे आगे की वीडियो में। अब ज़ीरोधा ने एक न्यू फीचर रोल किया है जो है बास्केट्स। अब ये बास्केट्स क्या होते हैं? बास्केट फीचर में आप एक साथ मल्टीपल ऑर्डर लगा सकते हैं, बट अनलिमिटेड नहीं। आप सिर्फ बीस ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं एक साथ एक बास्केट में, और आप ऐसे बीस बास्केट्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो सपोज आपने एक बास्केट क्रिएट किया जिसमें आपने दस शेयर्स का ऑर्डर प्लेस किया और एट द सेम टाइम उन्हें सेल करने का भी, तो ऐसे में आपको हर बार मार्केट मॉनिटर नहीं करना पड़ेगा। अब जैसे ही आपको शेयर्स मिल जाएंगे वो आपको पोर्टफोलियो सेक्शन में दिखेगा। पोर्टफोलियो सेक्शन में भी दो टैब्स हैं, होल्डिंग्स एंड पोजीशंस। जब आप एम आई एस में शेयर लेते हैं तब वो पोजीशंस में आएंगे, जब आप सी एन सी में स्टॉक लेते हैं तो आपको शेयर की delivery T plus two days में मिलती है, मतलब जिस दिन आपने ट्रेड किया उसके दो दिन बाद। और जब शेयर्स मिल जाएंगे तब वो होल्डिंग्स में आ जाएंगे, और जब इन प्रोसेस होगा तो वो पोजीशंस में शो होगा। देन ऐप्स, जहां ज़ीरोधा के थ्रू कुछ ऐप्स आपको यूज़ करने के लिए दिए गए हैं। देन लास्ट में आपका प्रोफाइल सेक्शन होता है जहां आपको वेरियस ऑप्शंस मिलते हैं। तो अब चलिए देखते हैं कि शेयर प्लेस करने के लिए आपको क्या-क्या करना होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने प्रोफाइल सेक्शन में जाएंगे और फंड्स ऑप्शन पे टैप करेंगे फंड्स ऐड करने के लिए, और यहाँ भी आपको दो हेड्स दिख रहे होंगे, इक्विटी एंड कमोडिटी। तो जब आप शेयर परचेज करेंगे आप इक्विटी हेड के अंडर अमाउंट को ऐड करेंगे और अमाउंट ऐड करने के लिए आप यूपीआई, गूगल पे, नेट बैंकिंग वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप जैसे ही फंड्स को ऐड कर लेंगे आप वॉच लिस्ट सेक्शन पे आएंगे और वो स्टॉक सर्च करेंगे जिसे आपको बाय करना है। अब सपोज मुझे आइडिया बाय करना है तो मैं आइडिया टाइप करूंगी और आप देख सकते हैं कि स्क्रीन में कितने सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। तो अब इनमें से मुझे कौन सा ऑप्शन चूज़ करना है, तो जो आपको टॉप टू रिजल्ट शो हो रहे हैं जिसमें Idea NSE and Idea BSE mention है, उनमें से आप कोई भी ले सकते हैं। बाकी जो आपको नीचे ऑप्शंस दिख रहे हैं वो फ्यूचर एंड ऑप्शंस के हैं। तो basically most of the shares दोनों ही एक्सचेंज पे लिस्टेड होते हैं, जो है एनएसई और बीएसई। तो आप किसी से भी ले सकते हैं। दोनों एक्सचेंज के प्राइसेस में माइनर सा डिफरेंस होता है। हम जनरली एनएसई सजेस्ट करते हैं क्योंकि एनएसई में ट्रेडिंग वॉल्यूम ज़्यादा रहती है। अब यहाँ आइडिया का शेयर सेलेक्ट करेंगे। अब जैसा आप देख पा रहे हैं कि आपको बाय एंड सेल का ऑप्शन दिख रहा है, तो अभी हम शेयर्स को बाय कर रहे हैं। उसके बाद सेलिंग का प्रोसीजर भी हम आगे देखेंगे। अब अगर मैं स्क्रीन को ड्रैग करूँ तो मैं बाकी डिटेल्स भी देख सकती हूँ, जैसे कि मार्केट डेप्थ। मार्केट डेप्थ हमें ये बताता है कि किसी स्टॉक में कितनी लिक्विडिटी है और कितनी वोलैटिलिटी है, कितने बायर्स एंड सेलर्स अवेलेबल है और किस प्राइस पे आइडिया का शेयर अवेलेबल है। अब ये ब्लू साइड जो आप देख सकते हैं वो दिखाता है कि बायर्स कितने हैं और किस प्राइस पे हैं, और रेड साइड हमें सेलर्स के बारे में बताता है। अब मुझे बाय करना है तो बाय पे अगर मैं टैप करूँ तो फिर से बहुत सारे ऑप्शन स्क्रीन में रिफ्लेक्ट होते हैं। तो चलिए इसे भी समझते हैं। फर्स्ट टैब है क्वांटिटी का, यानी आप कितनी क्वांटिटी इस स्टॉक की बाय करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं चाहती हूँ दस क्वांटिटी लेना तो मैं यहाँ पे टेन एंटर करूँगी। अब प्राइस में आप देखेंगे कि मैं प्राइस को एडिट कर सकती हूँ इसे टैप करके, बट ये तभी पॉसिबल है जब ऑर्डर सेक्शन में आप Limit को सेलेक्ट करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि प्राइस के साइड में एक टिक लिखा हुआ है जो है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो जो प्राइस आप एंटर करेंगे वो आप ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव के डिफरेंस में कर सकते हैं। अब अगर हम प्रोडक्ट में देखें तो आपको वहाँ भी दो ऑप्शंस चूज़ करने के लिए आ रहे हैं, C N C and M I S. C N C यानी कि कैश एंड कैरी, ये आप तब चूज़ करेंगे जब आपको कोई स्टॉक एक दिन से ज़्यादा होल्ड करना हो तो। इसमें आप कितने भी दिन, महीने, साल के लिए स्टॉक्स को होल्ड कर सकते हैं। अब एम आई एस मतलब मार्जिन इंट्राडे स्क्वायर ऑफ, ये टैब आप तब सेलेक्ट करेंगे जब आपको इंट्राडे में ट्रेड करना हो, यानी same day buying and selling करनी हो तो। नेक्स्ट टैब आप देखेंगे जो है ऑर्डर्स का। इसमें market, limit, S L, S L M ये चारों कैटेगरीज होती हैं। मार्केट यानी जब आप शेयर करंट मार्केट प्राइस पे लेना चाहते हो, जैसे ही आप ये सेलेक्ट करेंगे आप देख सकते हैं कि ऊपर प्राइस ऑप्शन अब एडिट नहीं हो सकता क्योंकि आप करंट प्राइस पे ले रहे हैं।
इसके बाद Limit में आप अपने डिज़ायर्ड प्राइस एंटर कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि शेयर प्राइस थोड़ा नीचे आ सकता है तो आप वो प्राइस एंटर कर सकते हैं। सपोज़ अभी आइडिया का शेयर चल रहा है दस रुपये, बट मुझे लग रहा है कि ये नौ रुपये तक आ सकता है, तो मैं यहाँ नौ रुपये एंटर करूँगी। एस एल यानी कि stop loss and S L M यानी कि stop loss market. Stop loss मतलब कि आप अपने लॉस को कम कर रहे हैं। सपोज आपने कोई शेयर खरीदा हंड्रेड रुपीज़ पे और आप नहीं चाहते कि आपको पाँच रुपये से ज़्यादा का कोई भी नुकसान हो, तो आप stop-loss के थ्रू अपने ऑर्डर को प्लेस कर सकते हैं, जिसमें आप एंटर कर सकते हैं नाइन्टी फाइव रुपीज़ का प्राइस। और इन केस शेयर प्राइस नीचे गिरता है और नाइन्टी फाइव तक आता है तो आपका सेल ऑर्डर ऑटोमेटिकली प्लेस हो जाएगा। तो जैसे ही आप एस एल पे सेलेक्ट करेंगे आपको एक ट्रिगर्ड प्राइस आएगी। ट्रिगर्ड प्राइस यानी जब ये प्राइस पे शेयर आएगा तो आपका ऑटोमेटिकली ऑर्डर बाय या सेल का प्लेस हो जाएगा। जो भी नियरेस्ट प्राइस होगा उस पर आपका ट्रेड एग्जीक्यूट हो चुका होगा। सपोज मैंने ट्रिगर प्राइस रखी है सात रुपये, तो जैसे ही ये शेयर सात रुपये के नीचे आएगा, सपोज ये सिक्स पॉइंट फाइव रुपीज़ तक आ गया, तो मेरा ट्रेड स्क्वायर ऑफ हो जाएगा। और इनके सात रुपये पे आके फिर से अगर शेयर प्राइस ऊपर चली गई तो भी मेरा ट्रेड स्क्वायर ऑफ हो जाएगा, because triggered price hit हो चुकी है। और आपका जो भी शेयर बाय और सेल होगा वो Limit प्राइस पे होगा। और एस एल एम ऑर्डर के लिए आपको सिर्फ एक ट्रिगर प्राइस ही एंटर करनी होती है और जो ट्रेड प्लेस होगा वो होगा मार्केट प्राइस पे। हमने एस एल में देखा था कि वो Limit प्राइस पे एग्जीक्यूट होगा, बट एस एल एम आपका मार्केट प्राइस पे ऑर्डर एग्जीक्यूट करता है। देन आपको सेट stop-loss और सेट टारगेट का ऑप्शन दिख रहा है। आप जैसे ही stop-loss को ऑन करेंगे आपको उसमें परसेंट डालना है, यानी आप कितने परसेंट से अपना stop-loss या टारगेट इंक्रीज या डिक्रीज करना चाहते हैं। देन आता है वेराइटी। यहाँ भी चार ऑप्शंस हैं, regular, BO bracket order, CO cover order and AMO after market order. Regular order means regular, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना होता है, आप नॉर्मली ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। देन होता है Bracket Order, इसमें आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं along with stop loss and target price. तो जैसे ही आपका मेन ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा सिस्टम में दो और ऑर्डर्स लग जाएंगे और जैसे ही आपका शेयर या तो टारगेट प्राइस या stop-loss में आता है वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा। टारगेट प्राइस मतलब जिस प्राइस पे मैं शेयर से एग्जिट करके प्रॉफिट बुक करना चाहती हूँ, और जो अदर ऑर्डर्स होंगे वो सारे कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ आपको जितने का प्रॉफिट या लॉस हो वो नंबर आप मेंशन कर सकते हैं। मतलब कि मैं आइडिया का शेयर ले तो रही हूँ दस रुपये पे, बट मैं सोच रही हूँ कि मैं इसे बीस रुपये में बेच दूंगी और मैं लॉस सिर्फ पाँच रुपये तक का ही हैंडल कर सकती हूँ। तो यहाँ मैं stop-loss में एंटर करूँगी पाँच रुपये और टारगेट पे रखूँगी दस रुपये। तो स्टॉक जैसे ही बीस रुपये पे आएगा मेरा ये ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा और stop-loss वाला कैंसिल हो जाएगा। और अगर पाँच रुपये पे आएगा तो stop-loss वाला ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और टारगेट प्राइस वाला कैंसिल। यहाँ आपको ट्रेलिंग stop-loss भी दिख रहा होगा, ये ऑप्शनल रहता है।
इससे अगर आपका स्टॉक अपने डायरेक्शन में मूव हो रहा है जिससे आपको प्रॉफिट हो रहा है तो stop-loss भी उसी हिसाब से कम ज़्यादा होगा। तो अगर मैं यहाँ एक रुपये एंटर कर रही हूँ तो अगर दस रुपये का शेयर लिया है, बीस रुपये का टारगेट प्राइस है, पाँच रुपये का stop-loss है, तो अगर स्टॉक ग्यारह रुपये हुआ तो stop-loss बढ़ के छः रुपये हो जाएगा। और जैसे जैसे स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा वैसे वैसे एसएल भी बढ़ता जाएगा, तो जो डिफरेंस है पाँच रुपये का वो मेंटेन रहेगा। बट वहीं अगर शेयर नीचे आता है तो stop-loss वापस से कम नहीं होगा, वो उतना ही रहेगा जितना लास्ट टाइम में था। यानी अगर स्टॉक बढ़ते टाइम ट्रेलिंग एसएल बढ़ रहा है, नौ रुपये तक पहुंच गया है, तो जब स्टॉक वापस नीचे गिरेगा तो ये नौ रुपये उतना ही रहेगा, बट वो पाँच रुपये का डिफरेंस मेंटेन नहीं करेगा। अब ये ऑर्डर्स आप सिर्फ इंट्राडे के लिए ही यूज़ कर सकते हैं। अगर इन दोनों में से कोई भी ऑर्डर प्लेस नहीं होता है तो मार्केट क्लोज होने से ऑटोमेटिकली ऑर्डर स्क्वायर ऑफ हो जाएंगे। बट बीओस कुछ केसेस में एप्लीकेबल नहीं होते हैं, जैसे कि बीएसई स्टॉक में, स्टॉक ऑप्शंस, करेंसी ऑप्शंस और एमसीएक्स में। अगर आप Bracket Order सेलेक्ट कर रहे हैं तो आपको Limit Order और stop-loss order भी सेलेक्ट करना ही पड़ेगा। अब नेक्स्ट है CO, Cover Order। इस पे आपका मार्केट ऑर्डर या Limit Order जो होता है वो कंपलसरीली stop-loss order के साथ ही लगता है। और ये कंपलसरी इसलिए होता है क्योंकि Zerodha आपको इसमें बहुत ज़्यादा लिवरेज प्रोवाइड करती है, तो ये कंपनी के लिए बहुत रिस्की है। तो उस रिस्क को कम करने के लिए आपको CO में मैंडेटरी एसएल मेंशन करना ही होता है और इसमें आपका stop-loss order कैंसिल नहीं हो सकता। ये भी सेम BO के जैसे होता है जिसे आप बीएसई स्टॉक एक्सचेंज वगैरह में यूज़ नहीं कर सकते। अब नेक्स्ट है AMO, आफ्टर मार्केट ऑर्डर। अगर आपके पास टाइम नहीं है मार्केट टाइमिंग्स के दौरान तो आप मार्केट एंड होने के बाद भी ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। तो इसके लिए आप AMO feature use कर सकते हैं जिसमें आप नेक्स्ट ट्रेडिंग डे के लिए ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं। AMO order सारे प्रोडक्ट्स के लिए है जैसे कि MIS और CNC, but bracket order and cover order के लिए नहीं है। इसमें आप stop-loss भी यूज़ नहीं कर सकते। बट हाँ, रात के बारह बजे से सुबह के साढ़े पाँच बजे तक के बीच में ऑर्डर प्लेस नहीं हो सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि आपको वैलिडिटी शो हो रहा है जिसमें दो ऑप्शंस हैं, डे और आईओसी। डे यानी अगर आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं तो वो ऑर्डर पूरे दिन के लिए, जब तक मार्केट क्लोज नहीं हो जाता तब तक के लिए वैलिड होगा। वहीं आईओसी मतलब इमीडिएट और कैंसिल। अगर आप ऑर्डर प्लेस कर रहे हैं और अगर तुरंत कोई सेलर होगा तो वो ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज वो तुरंत कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट है डिस्क्लोज्ड क्वांटिटी। इसका ये मतलब है कि आप अपने टोटल क्वांटिटी का कितना डिस्क्लोज करना चाहते हैं। सपोज मुझे पच्चीस हज़ार शेयर्स खरीदने या बेचने हैं, बट मैं डिस्क्लोज क्वांटिटी में सिर्फ पाँच हज़ार डाल रही हूँ, तो मार्केट को सिर्फ पाँच हज़ार शेयर्स ही दिखेंगे। और जैसे ही ये पाँच हज़ार शेयर्स ट्रेड हो जाएंगे देन नेक्स्ट पाँच हज़ार का ऑर्डर लग जाएगा और ऑटोमेटिकली सारे ऑर्डर्स एग्जीक्यूट हो जाएंगे। इसमें जितना आप एक्चुअल ऑर्डर कर रहे हैं उससे ज़्यादा या उतना ही क्वांटिटी आप एंटर नहीं कर सकते। यानी कि पच्चीस हज़ार क्वांटिटी है तो आप सिर्फ पच्चीस हज़ार या छब्बीस हज़ार नहीं डाल सकते।
और इवन क्वांटिटी का 10% से कम भी एंटर नहीं कर सकते। अब आपने सारी इन्फॉर्मेशन तो समझ ही ली है, तो चलिए एक ऑर्डर प्लेस करके देख ही लेते हैं। यहाँ मैं आइडिया का शेयर ले रही हूँ। मैंने क्वांटिटी में एंटर किया है 10, देन मुझे ये मार्केट प्राइस पे ही लेना है, तो मैं ऑर्डर में मार्केट सेलेक्ट करूँगी। देन प्रोडक्ट में एम आई एस, क्योंकि हमें आज ही खरीद के बेच देना है। देन वेराइटी में रेगुलर, वैलिडिटी में day and disclose quantity zero ही रखेंगे क्योंकि हम कम शेयर्स बाय कर रहे हैं। अब हम स्वाइप टू बाय करेंगे। अब आप अपने ट्रेड ऑर्डर सेक्शन से ट्रैक कर सकते हैं कि वेदर ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ है या पेंडिंग है। आपको पोजीशंस में भी दिख रहा होगा कि अभी क्या प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है। अब ये हो गया बाइंग प्रोसीजर। चलिए जल्दी से सेल साइड का भी प्रोसीजर समझ लेते हैं। अब सपोज मुझे इसी स्टॉक को सेल करना है तो मैं इस पर टैप करूंगी और मुझे दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, ऐड एंड एग्जिट, तो मैं एग्जिट पे टैप करूंगी। इसके बाद सेम चीज़ दिखेंगी जैसे आपको बाय साइड पे दिख रही थी। तो आप क्वांटिटी एंटर करेंगे एंड प्राइस में आप देख सकते हैं कि आपको मार्केट रखना है या Limit रखना है या एसएल और एसएलएम। अगर हम यहाँ मार्केट पे ही सेल कर रहे हैं देन अगेन वेराइटी में हम रेगुलर रख रहे हैं, then day, then disclose quantity में zero and then swipe to sell. And then आप इसे ऑर्डर सेक्शन से ट्रैक कर सकते हैं और जो फंड आपको सेल करने के बाद मिलेंगे वो डायरेक्टली आपके ज़ीरोधा के वॉलेट में आ जाएंगे। अब चलिए ये भी देख लेते हैं कि GTT order को कैसे प्लेस किया जाता है। आप जैसे ही सर्च करेंगे आपको बाय एंड सेल के नीचे GTT दिख रहा होगा। या हम चलिए एक कोई दूसरा शेयर का एग्जांपल लेते हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक। उसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको टाइप का ऑप्शन आएगा जिसमें बाय एंड सेल लिखा हुआ है। तो अभी हम फिलहाल बाय करेंगे। देन ट्रिगर टाइप में आपको सिंगल एंड OCO दिया हुआ है। यहाँ हमें सिर्फ सिंगल ही सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। सिंगल यानी सिर्फ आप एक ही ट्रिगर प्राइस डाल रहे हैं और ना कि कोई टारगेट प्राइस या stop-loss. तो सपोज अगर मुझे आईसीआईसीआई बैंक का शेयर 625 पे नहीं लेना है, मुझे लग रहा है कि ये शेयर जब 400 के आसपास होगा तब मैं लूँगी, तो मैं यहाँ ट्रिगर प्राइस में डालूंगी 410। देन ये order and product as it is रहेगा। देन क्वांटिटी आप डाल देंगे एंड आप उस प्राइस पे एंटर करें जिस प्राइस पे आपको लेना हो और उस प्राइस पे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। ट्रिगर प्राइस से सिर्फ आपका ऑर्डर एक्टिवेट होगा और एक्सचेंज को इन्फॉर्म हो जाएगा। तो यहाँ हम 390 एंटर कर देते हैं, देन ऑर्डर क्रिएट कर देंगे। अब हम सेल साइड भी देख लेते हैं। तो जो शेयर्स आपके डीमैट में हैं उसे आप सेल करना चाहते हैं तो वो शेयर आप इसके थ्रू सेल कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने सेल सेलेक्ट किया और सिंगल या OCO सेलेक्ट कर सकते हैं। सिंगल में सपोज मैंने आईसीआईसीआई का शेयर 625 में ख़रीदा था और मैं उसे 700 में बेचना चाहती हूँ, तो मैं यहाँ ट्रिगर पे 700 डालूंगी और प्राइस पे 720।
तो जब 700 पे आएगा तब ऑर्डर एक्टिवेट हो जाएगा और जब 720 पे आएगा तब मेरा शेयर सेल ऑफ हो जाएगा। और OCO यानी अदर कैंसल्स द अदर. तो जैसे हमने Bracket Order समझा था, ये भी वैसा ही सेम है। यहाँ पे भी आप टारगेट प्राइस और stop-loss एंटर कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने सेम 700 के आसपास शेयर सेल करना चाहती हूँ, तो मैं stop-loss लगा के अपना लॉस मिनिमाइज कर सकती हूँ। तो मैंने अगर 625 का शेयर लिया था तो मैक्सिमम मैं पच्चीस रुपये का लॉस बियर कर सकती हूँ। तो यहाँ आप परसेंट फॉर्म में भी एंटर कर सकते हैं, जैसे कि पाँच परसेंट या दस परसेंट लॉस। ट्रिगर प्राइस में 610 रखूंगी और फिर फाइनली किस प्राइस पे मुझे शेयर्स को बेचना है, तो यहाँ मैं 600 एंटर कर रही हूँ। तो इस प्राइस पे जब शेयर गिरेगा तो मेरे स्टॉक ऑटोमेटिकली सेल ऑफ हो जाएंगे। इन द सेम वे आप टारगेट प्राइस भी सेट कर सकते हैं कि ट्रिगर किस प्राइस पे हो और सेल किस प्राइस पे। तो ट्रिगर में मैंने 700 एंटर किया और प्राइस 720, तो जब 720 पे आएगा तो स्टॉक सेल ऑफ हो जाएगा। और हाँ, जब भी आपका GTT order trigger होगा आपको Zerodha के थ्रू एक ईमेल नोटिफिकेशन ज़रूर आ जाएगा। आई होप आपको इस वीडियो से वो सारे डिफिकल्ट टर्म समझ आ गए होंगे जो अभी तक आपको डिफिकल्ट लगते थे। तो अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हाँ, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you.